Hi friends, my name is Ashu Mahajan और ये मेरा फ़र्स्ट वीडियो है। तो मैं अपने पर्सनल एक्सपीरियंस आपसे शेयर करना चाहती हूँ कि मैंने कैसे अपना वेट लॉस किया है, कैसे अपनी जर्नी और मेरा अभी भी वेट लॉस चल रहा है। मैंने एकदम से अपना उस टारगेट पे नहीं आई, लेकिन जितना भी मैं आई हूँ अपने आइडियल वेट पे या उसके आसपास तो बड़ी अच्छी जर्नी रही है। तो वो मैं कुछ एक्सपीरियंस आपसे शेयर करना चाहती हूँ। लोग कहते हैं जी डाइट करो, डाइट नहीं करनी, हमें खाते पीते अपना वेट लॉस करना है, लेकिन हमें एक्सरसाइज ज़रूर करनी है। बिना एक्सरसाइज के वेट लॉस पॉसिबल नहीं है। अगर आप कोई supplements या डाइट चार्ट या कुछ भी आप करके पतले हो जाते हो, लेकिन जब आप अपनी नॉर्मल रूटीन में आते हो तो आप वेट डबल गेन करते हो। जितना आपने लूज़ किया वो तो ठीक है, उससे आप डबल गेन करते हो। ये मेरा अपना पर्सनल एक्सपीरियंस है। जिम कर लो, चाहे आप डाइट कर लो, चाहे आप कुछ भी कर लो, supplements ले लो, आपका वेट लॉस हो जाएगा। लेकिन जैसे ही आपने वो प्लान छोड़ा, जिम छोड़ा, आजकल लॉकडाउन चल रहा है, जिम बंद है और लोग अपना कितना वेट पुट ऑन कर रहे हैं, आपने भी देखा होगा काफ़ी लोगों ने वेट पुट ऑन किया है। तो हमें घर रह के ही पतले होना है और सब कुछ खाना है। ये नहीं कि हम ये नहीं खाएंगे वो नहीं खाएंगे, सब कुछ खाना है, लेकिन करना क्या है, मैं अपने पर्सनल एक्सपीरियंस बता रही हूँ कि आपको अपनी बॉडी को आधा एक घंटा ज़रूर देना है, एक घंटा तो कम से कम मिनिमम देना ही देना है। अगर आपको अपनी हेल्दी लाइफ चाहिए, आपको अपना बॉडी फिट चाहिए, आपको सौ प्रॉब्लम से रिलीफ चाहिए, तो प्लीज़ अपने दिमाग से अच्छे से सोच के कि हम जिम में भी तो इतने पैसे खर्च रहे हैं, तो वहीं हम अपना एक घंटा आने में जाने में वहाँ पे कितना फ्यूल भी हम वेस्ट करके जा रहे हैं। तो घर बैठे बैठे आप अपने घर में टीवी ऑन करें, ठीक है, यूट्यूब लगाएं, वहाँ पे आपको जो अच्छा लगता है, डांस अच्छा लगता है, एरोबिक्स अच्छा लगता है, मैट एक्सरसाइज अच्छी लगती है, कुछ भी अच्छा लगता है, अपनी बॉडी के साथ कम से कम आधा एक घंटा ज़रूर स्पेंड करें। ज़रूर आप अपनी बॉडी को इतना टाइम दें, अपने आप को इतना टाइम दें। आप सबको टाइम देते हो, आप सबको अटेंड करते हो, लेकिन आपकी लाइफ पे भी आपका राइट है। आप भी अपने आप को कम से कम एक घंटा ज़रूर दे सकते हैं। आप कुछ नहीं कर सकते, आप लेट के उन्हें बेड एक्सरसाइज कर सकते हैं। आजकल तो यूट्यूब पे इतनी अच्छी एक्सरसाइज है कि आप बेड एक्सरसाइज कर सकते हो, आप फ्लोर एक्सरसाइज कर सकते हो। मैं ये नहीं कहती आप एकदम से कूदना स्टार्ट कर दो, नहीं, बड़े ईजी वे में बड़ी बड़ी अच्छी अच्छी एक्सरसाइज हैं, आप उसको देखें कि आपकी बॉडी को क्या सूट करता है। जैसे मैं जंपिंग बिल्कुल नहीं करती, मैं फ्लोर एक्सरसाइज करती हूँ, मैं स्टैंडिंग एप्स करती हूँ, एक्सरसाइज करती हूँ, बट मैं ज़्यादा वो हैवी exercise नहीं कर सकती, बट मैं करती हूँ। मैं अपने आप को कम से कम टू थ्री आवर्स ज़रूर देती हूँ एवरी डे। मेरा ten to twelve fix time है कि मैंने अपना वर्कआउट करना ही करना है। जब आप ये करोगे, आपको, आप खुद अपनी, अपने आप को देखोगे कितनी स्वेटिंग, कितनी आपकी बॉडी की मूवमेंट, इवन कि आपके इंच लॉस भी होना स्टार्ट हो जाएँगे लाइक टू थ्री डेज में आप देखोगे। अगर आप मेरे को फॉलो करोगे तो मैं आपको वीडियो भी शेयर करूंगी कि आप कौन से इजी वे में घर बैठे, आप इजी वे में बैठ के नहीं, अगर आपको लगता है कि आपका पर्सनल टीवी नहीं है, मैं वहाँ पे नहीं कर सकता, तो आप कहीं भी बैठे बैठे आपको मैं वो भी बता दूंगी। इजी वे में करें, कोई टफ नहीं है। अपने घर का खाना खाते हुए, खाना भी खाना है, भूखे नहीं रहना, भूखे रखे कोई exercise नहीं होती, खाली पेट कोई exercise नहीं होती। Exercise करने के लिए हमें कुछ खाना पड़ता है एनर्जी वाला। मैं ये नहीं कहती आप प्रोटीन पाउडर खाओ, आप ये खाओ, नहीं, आप घर का खाना खाओ, लेकिन घर के खाने में भी प्रोटीन है। आप बीन्स खाओ, उसके अंदर लॉट ऑफ प्रोटीन है। आप एग ले सकते हो, आप घर का खाना आराम से इजी वे में। मैं ये नहीं कहती आप स्पेशल अपने लिए बनाओ, स्पेशल नहीं बनता, जो बनता है घर में, जो दाल चावल बनती है, जो रोटी बनती है, मैं वो सारा इनटेक करती हूँ। मेरे को ये नहीं है कि स्पेशल मेरे को अब ये लाइक ओट्स लेने हैं या फिर आ, कुछ भी अपने लिए स्पेशल मैं नहीं करती, जो घर में बनता है वही लेती हूँ। और मेरी जर्नी बड़ी अच्छी जा रही है और मैं आपको भी यही सजेशन दे रही हूँ कि कम से कम अपने आप को आधा घंटा दें। आप आप भी ये सब करके थक गए हैं, आप वीडियो मेरा इसलिए देख रहे हो कि आप भी ये चीज़ों से थक गए हैं, आपको वो रिजल्ट नहीं मिल रहा जो आप चाहते हो, तो आप मेरे को फॉलो करो और मेरे बताए हुए टिप्स पे अगर आप करोगे तो मैं नेक्स्ट वीडियो में आपको बताऊंगी, क्योंकि वीडियो काफ़ी लंबा हो रहा है। अपने आप को बस यही आप देखो कि अपने आप को कम से कम आधा घंटा ज़रूर देना है। आपने आधा घंटा exercise ज़रूर करनी है, करनी ही करनी है। अगर आपको मॉर्निंग में टाइम नहीं मिलता, आपको इवनिंग में करो। आपको अपना वॉक भी करना है। अब तो आजकल लॉकडाउन है, बाहर तो जाना नहीं है, अपने टेरिस पे करो। कम से कम आजकल मोबाइल पे ऐप्स आते हैं, आप अपने स्टेप्स करो, कुछ ना कुछ अपनी बॉडी को करो और घर का खाना खाओ, सब कुछ खाओ। आपकी स्किन भी अच्छी होगी, आपकी हेल्थ भी अच्छी होगी, आपके हेल्थ प्रॉब्लम जो इशू हो रहे हैं वो भी अच्छे होंगे। ऐसा कुछ नहीं है कि आपको वो supplement लेना है तो वो अपना रिजल्ट देगा, लेकिन जब तक आप वो supplement ले रहे हो, क्योंकि आप सारी उम्र तो supplements पे रह नहीं सकते, आप सारी उम्र तो diet कर नहीं सकते। ये एक इजी वे भी है, राइट वे है, ये मेरा अपना पर्सनल एक्सपीरियंस है। I am very happy with my workout और मैं अपना पर्सनल एक्सपीरियंस इसलिए शेयर कर रही हूँ क्योंकि मैं, मेरे को पता है, मैं इस चीज़ से निकल चुकी हूँ कि अपना weight loss करना कितना टफ है, क्योंकि लोगों की बातें जब आपके कानों में पड़ती हैं, you know कितना लोग टॉर्चर करते हैं, इतना आप खुद से दुखी नहीं होते जितना आपको लोग तंग करते हैं। सो इजी वे में करो, कोई टेंशन नहीं है। अपने घर से लॉकडाउन में आप अपना ट्रांसफॉर्मेशन कर सकते हो। लाइक like मी आप भी कर सकते हो, मैं कर सकती हूँ तो आप क्यों नहीं कर सकते? ओके, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Okay bye bye thank you so much.